आप बेल पर जा रहे हैं, लेकिन 10 लाख रुपए का पर्सनल सिक्योरिटी देना पड़ेगा। मोहल्ला को क्लिनिक की बजाय उनको बढ़िया हॉस्पिटल के साथ में आयुष्मान योजना भी मिलेगी। उनको शिक्षा के लिए भी ज़्यादा अवसर देगी और साथ में दिल्ली के किसानों को किसान निधि भी मिलेगी। ये दुर्भाग्य रहा हम भारतीय जनता पार्टी का कि भारतीय जनता पार्टी नहीं आई, aam admi party आ गई।
इस समय हमारे साथ BJP से सांसद कमलजीत सहरावत मौजूद है। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका Punjab Kesari में। मैम, sanjay singh ने आज पीसी करी और ये बात कही कि अगर केजरीवाल जी नहीं होंगे तो जनता को ये सोचना चाहिए कि आखिर उनको मुफ्त में जो बिजली पानी मिल रहा है वो कैसे मिलेगा।
2013 में भारतीय जनता पार्टी ने लगातार बिजली कंपनियों के खिलाफ धरना किया और दिल्ली की जनता को इस बात के लिए पूरे इंश्योर किया कि भारतीय जनता पार्टी जब दिल्ली में आएगी तो रेट भी कम होंगे और एक निर्धारित सीमा तक जो गरीब परिवार है उनको बिजली मुफ्त में भी मिलेगी। ये दुर्भाग्य रहा हम भारतीय जनता पार्टी का कि भारतीय जनता पार्टी नहीं आई, aam admi party आ गई। लेकिन sanjay singh जी की बात को आज मैं कहना चाहती हूँ कि जिस मॉडल को आपने फॉलो किया वो भारतीय जनता पार्टी का था। भारतीय जनता पार्टी जब दिल्ली की सरकार में आएगी तो उन्हें बिजली, पानी, इसके साथ में फेलियर मोहल्ला क्लिनिक नहीं, मोहल्ला को क्लिनिक की बजाय उनको बढ़िया हॉस्पिटल के साथ में आयुष्मान योजना भी मिलेगी। अभी पाँच किलो का राशन राशन की दुकानों पर जो मिल रहा है गरीबों को, वो प्रधानमंत्री जी की योजना के तहत मिल रहा है, वो भी मिलेगा और नए राशन कार्ड भी बनेंगे। अभी वृद्धों को, जो हमारे सीनियर सिटीजन्स उनको पेंशन नहीं दी जा रही है, वो पेंशन भी मिलेगी। इसके साथ में जो आज स्टूडेंट्स को लेकर शिक्षा मॉडल की बात कर रहे हैं, तो जो बच्चे फेल हुए हैं, बच्चे फेल नहीं होंगे। बच्चों के लिए बेहतर शिक्षा की व्यवस्था और बेहतर शिक्षा में उनको पढ़ाने के सब्जेक्ट के ऊपर पूरा ध्यान देना, क्योंकि भ्रष्टाचार नहीं होगा, ध्यान भी नहीं होगा तो काम पर ध्यान होगा। तो भारतीय जनता पार्टी बिजली पानी के साथ में दिल्ली की महिलाओं को जो उनको मदद चाहिएगी, आर्थिक सहायता वो भी देगी, उनको शिक्षा के लिए भी ज़्यादा अवसर देगी और साथ में दिल्ली के किसानों को किसान निधि भी मिलेगी। उनकी आज मोटेशन की समस्या को ख़त्म किया गया है, आने वाले समय में उनकी बाकी समस्याओं को भी सौ दिन के अंदर ख़त्म किया जाएगा। तो ये सब काम भारतीय जनता पार्टी दिल्ली में आकर करेगी। आप तो सिर्फ कहते हैं, हम जो कहेंगे वो करके दिखाएंगे।
मैम, साथ ही में sanjay singh ने ये बात कही कि सुप्रीम कोर्ट से राहत मिलने के बाद भी अरविंद केजरीवाल जी जनता की अदालत में जाकर अग्नि परीक्षा देंगे और इसीलिए ही उन्होंने इस्तीफा भी दिया है।
अरविंद केजरीवाल जी ने इस्तीफा दिया नहीं है। अगर वो इस्तीफा देते तो जिस दिन उनके उस कैंप के काउंटर पार्ट्स ने उनके ऊपर पूरे डॉक्यूमेंट सबमिट करते हुए गवाही देकर उनको अपने साथ दोषी बताया और केस रजिस्टर हुआ, उसी दिन केजरीवाल जी को इस्तीफा दे देना चाहिए था। अब जो इस्तीफा दिया गया है वो मजबूरी है, क्योंकि ऑनरेबल कोर्ट ने जब उनको बेल दिया तो उस बेल के अंदर तीन चार बातें बिल्कुल क्लियरली मेंशन थी। नंबर एक, आपके ऊपर जो केस चलाया गया है वो वैलिड ग्राउंड्स के ऊपर चला गया है। नंबर दो, आप बेल पर जा रहे हैं लेकिन दस लाख रुपए का पर्सनल सिक्योरिटी देना पड़ेगा। आप बाहर जाकर सेक्रेटरीट नहीं जा सकते हैं, आप किसी फाइल पर साइन नहीं कर सकते हैं, आप विदेश नहीं जा सकते हैं। इतनी शर्तों के साथ जब किसी को बेल मिलती है तो वो इनडायरेक्टली मैसेज है कि आप सीएम के रूप में काम नहीं कर सकते। तो अगर नैतिकता के आधार पर होता तो जिस दिन उनके ऊपर एलिगेशन लगा वो उसी दिन इस्तीफा दे देते। तो आज इस्तीफा देना उनकी मजबूरी है, नैतिकता नहीं है।
जैसा कि आपने देखा तमाम मुद्दों को लेकर कमलजीत सहरावत जी ने अपनी राय रखी। इस पूरे मामले को लेकर आपका क्या सोचना है हमें ज़रूर बताइए। तब तक के लिए बनी रहिए मेरे साथ Punjab Kesari में। कैमरा पर्सन विकी के साथ खुशी राणा, Punjab Kesari Delhi.